अनमोल रेस्पी में नेलम राय, आप सभी का स्वागत करती हु आज मैं आपको गोड से बनने वाला हरीरा लेकर आहिए जो के बहुत जल्दी बन जाताया और बहुत ही ज़्यादा फायदे मंद होता है तो ये देख सकते हैं ये हरीरा बहुत जल्ली बनता है तो चलिए इसको यह पटाफट बनाते हैं और इसको चाहें तो सुबह सुबह खाली पेट डूद के साथ एट करके पीएंगे तो सारे चीजों से हमें इसकी ताकत मिलेगी और बहुत ज़्यादा फाइदे मंद होता है हरीरे बनाने के लिए हमें जाहिए लॉंग 8-10 लॉंग है सौट पाउडर्ण दो टेविल स्पून खसका से एक टेविल स्पून एक टेविल स्पून टर्मिर्ग पाउडर है यह हमारी मसाले हैं और ड्राइफ फूर्स मखाना है एक कटोरी बादा में हाफ कटोरी इसको रफली चॉप कर लिया एक दम हमने नारीयल का बुरा है घर से ग एक कर्टोरी हमारा गोड़ हाफ कर्टोरी किसमें से इसमें हम जितनी भी रफली चॉप करी हुई चीजन डालेंगे ना उतना ही ज्यादा हमारा हरीरा टेस्टी बनेगा अब इन सब चीजों को घी में फ्राइब करेंगे तो चलिए अब गैस की तरफ चलिए अब हमने कढ़ा इसमें थोड़ा सागी आइड करेंगे यदि आप इसमें से ड्राइफूर्स में जो भी घर में आपके पास अबलेबल हो डाल सकते हैं जरूरी नहीं कि सारे ड्राइफूर्स हमारे होना चाहिए इसमें गुड़ और जो हमारी क्या बलते हैं सौट पाउडर है इसका कॉंब मिक्स करके असानी से इसको यूज कर सकते हैं बस मखानी को हमें हंका सा रोष्ट कर लेना है यह दो हो चुक है अब मखानी को इकाल लेंगे अब फिर से हम इसमें थोड़ा सागी आइड करेंगे किसमें इसको भी हलका सेजी तरह फ्राइ कर लेना है अब हम इसमें एड करेंगे काजू साथ में काजू भी हलका सा फ्राइ हो जाएंगे और बादाम इस सारे रोष्ट को वह अच्छे दिस्लो गैस में फ्राइ करना है ृत्म याद रखिए कए गएक स्लो घेस में हिं फ्राइ करना है अब इसमें नारीयल भी अएट कर देंगे इस अब इसमें सारे चीजों को अच्छे से मट्प याँच में इसमें परिंगे हैं एक टेबलिस्पूल, तो गी थोड़ा सा बेल्ट हो जाए, पिर जो हमने लॉंग रखे हुए थे, आठ से दस लॉंग थी, उसको हम अब इस भी में डाल देंगे, हलकी सी हमारी लॉंग फ्राइब होंगी, तो फिर इसके बाद हम इसे एड़ कर देंगे, खस-खस, खस-खस को पहले, आप इसके बाद हम फ्ल्डी एड़ कर देगी, फ्ल्डी को भी एक दव स्लों गैस में फ्राइब करेंगे, इस सारी चीजों को अलका सा प्राइब होटी कि, अब हमेश में गड़े एड़ देगे, एक सेकंड होनी के बाद अब हमेश में थोड़ा सा पानी आड़े ह तक पकाएंगे फिर इसके बाद अब गुड़ मैल्ट होने तक तेज गैस करके हमें बहुत अच्छे से गुड़ को पकाना है जब एक तब कोवाल आने लगेगी बहुत अच्छे से फिर इसके बाद हम सारी चीजेस में एड कर देंगे कि देख सकते हैं दोस्तों मेरे बहुत अच्छी वाल आने लगी है का सा थोड़ा तोर बचा हुआ है इंट वने लगा है अब हम इसमें जो जित्ते ड्राइफूर्स रखे गुए थे उस तारी ड्राइफूर्स इसमें एड कर देंगे इस तोड़ा बहुती कम आप प्रिहाना है कि सबीन इसक技 तो आप जिसकिल अच्छार कार जा दिये कर दियां जो समय को आप जो शक्ते इसको पीड़ा, समय को बा चलि कि अल्यग हुत है को युड़ा युड़ा घ्र वнить लिग न यह अग कर दिये निवरा हम आपको मिठाश स्वड़ा कम चैंगिए, तो आप करने के बाद इसको दालिएगा उसमें और अराम से आप इसको पीजिएगा हमारी सर्दी बिलकुर एक ही दिल में गाया हो जाएगा अब हमने हाफ क्लास कुन-कुना दूद लिया हुआ है इसमें हम एड करेंगे जो हमने हरीरा बना कर रखा हुआ तो इसको 2-3 टेविल हो चुका है हमें इसे एक हपते तक स्टोर करके रख सकते हिसमें कुछ भी नहीं होगा पौथ ही अच्छा टेस्टी हरीरा में कर तेयार हो चुका है हुआ है